कि कि गाइस तो हम लोग लाइव हैं आई थिंक और आप सभी पर में भी आवाज जा रही हो अगर आवाज नहीं आ रही है तो मुझे बताओ अभी कमेंट सेक्शन में तो मैं देखता हूँ फिर उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं लगता है कि किसी को नॉटिफिकेशन ही नहीं गया आभी तक वाई लोग नॉटिफिकेशन गया क्या हम नॉटिफिकेशन तो चला गया है युझें युझें सेक्रीज से सेंट ही हो नॉटिट इकरिए की थाहा है युझें तो लॉटिझेशन देलिमिके की सेंगे ङही새ं क्लिव, हम जले विमिक्स य Gul को भया विदाए्ट केल के विंध म?!" क्लिव डाओर के वन प्ताव के कारवाए्ट कि विस zo क्यात हो की वार मुन हो फियंके उ पिर बता। と速 के वार में के विसा कि ऑारवाए्ट कहा बार virtue मैं किन प OMG को वे अ वार एार य works चलो सभी है फिर चल रहा है सब के फोन में बहुत अच्छी बात है और वैसे तो यह लोग चाइनीज में बोलेंगे ठीक है तो बहुत कोई मत होना अगर मुझे समझ में आएगी वह क्या बोल रहे है और वह चीज काम की होगी तो मैं साइड से बोल दूंगा कि क्या बोल रहे है ठीक है बाकि हम लोग पिक्चर देखके समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर चल क्या रहा है तो अच्छी चुछ तो अच्छी अच्छी में बहुत बढ़िया हूं उमीद है कि आप लोग भी ठीक ठाक होगे और यहां पर मुझे बस यह नहीं शो कर रहा है कि कितने लोग लाइव देख रहे हैं बढ़ हां सबके कमेंट अब देख रहे हैं वाओ दिस इस ग्रेट आयम बेटिंग ओके आसिफ भाई चली देखते हैं ठीक चल रहा है चलो ठीक है और कहा हो भाई घर में हूं कैसा हूं ठी करने वाले हैं साथी साथ मिय 11 को भी लांच करने वाले हैं तो थो टाइम लगेगा मिय 11 का नंबर आने में और कितना टाइम लगेगा यह एक्जाक्ली मुझे नहीं पता है बट आई थिंक कि यह जल्दी हो जाना ची आधे गंटे के अंदर में वो लोग मेरे ख्याल से कर दो कि कुषा कि यह कुष्याए नहीं नहींटर से रिए मिकूल से रिए रियू में दो से देखा आ जीकिनल में यह जीवांटर आई पसके बाइव यह नग्ण के अमने की दो आक कि अ मुझे कि दो इस भाइब्स नहीं बट भाई अ कि ब्रेड ड़ाओ कि आद रहा रहा ह भाई मुसाफिर आका जोस को सपोर्ट करें कौन भाई वो मुझे नहीं पता भाई कब तक लॉंच होगा इंडिया में इंडिया में फ्रा टाइम लगेगा और इम युआ वर्सेस ऑम युई विच वन इस ओ भाई मुझे एम युआ पसंद है बट मैंने इम युवाई कभी यूज नहीं किया कि और का फोन यूज नहीं किया अस्लाम वालेकुम वालेकूम अस्लाम मौहमद परवेश भाई हर्शित भाई आगे हैं ओ गुड हर्शित हाई Redmi Note 7 Pro में आएगा बिल्कुल सल्मान भाई आएगा और Mi Y11 ग्लोबल हो जाएगा आज नहीं आज ग्लोबल नहीं होगा बिग फैन ऑफ यूसुफ शुक्रिया असित भाई और हाई सब में मिलेगा सब्सक्राइब करो कि फिलाल टीवी लौज की बात हो रही है इस यह लोग देखा रहे हैं कि इतने सारे चैनल में एड हो गए है आपकी वीडियो बहुत informative होती है, शुक्रिया भाई, राज जोशी दास, हिमाशु सिंग, भाई, Redmi 6 में batch में आएगा, भाई, पहले batch में तो नहीं आएगा, Redmi 6 को दूसरे batch में मिलेगा, सरोज, हम, आवाज नहीं आई हमको, अच्छा कोई बात नहीं हार्शित भाई, मैं बोल ग्रेट फणी चैनल, गुड़ भाई, Redmi Note 7 Pro में अपडेट कब जल्दी आएगा, अहसान भाई, भोजपूरिया, Note 7 Pro में भी आएगा, पहले batch में नहीं दूसरे batch में आएगा, हैकिट्स आगर आ रहे हैं, अपुन छुट्टी में, EMUI vs MIUI होगा, हाँ जरूर भाई, Redmi 5 में मिल यह, हैक फॉर नहीं, ओके, और Redmi Note 4 MIUI 11 उस पर डाउट है, Redmi 6 में तो आएगा, बट तीसरे batch में आएगा, या दूसरे batch में आएगा, हेलो, Note 5 Pro में 11 बिलकुल आएगा, और तीसरे batch में आएगा, Redmi 6, 3, 4 batch, हाँ, वही लगभग माने लो, Redmi 5A में भी आ सकता है, बट कनफर्म न भी आना चाहिए, आना चाहिए, बिलकुल आना चाहिए, भाई, when Redmi Note 5 Pro will get MIUI 11, सून ब्रो, बट अभी नहीं, दो-तीन महीने लगेंगे, Redmi Note 5 Pro में आएगा, Redmi 5 में आएगा, ठग अड़ा, अच्छा स्वारी, ठग अड़ा, ठग सड़ा, ओके, मैं समझ गया, Redmi 6 Pro में भी और वीडियो बनाते हो, भाई, आप बहुत मस्ट वीडियो बनाते हो, थैंक यू भाई, और विस्वांत भाई, थैंक यू, सरोज, भोषपूदी, भाई, Note 5 Pro, अतुल, MI A3 में मिलेगा, मिलेगा, MI A3 में, इंडिया में तो नहीं मिलेगा, भाई, MIUI 11, बट वो चाइना में जो है, उसके अंदर MIUI 11 डाल के देंगे, और यूसू भाई, आपकी वीडियो 100% sure helpful होती है, शुक्रिया हिमानशु भाई, Ultimate Anonymous, Redmi 4 में आएगा, आ सकता है, कनकॉम नहीं, यूसू भाई, लुकिंग, परेशान, आफ्टर देखिंग, जल्दी-जल्दी कमेंट, हाँ भाई, स कभी नहीं होगा, महताब भाई, यह बस लोग अपनी वीडियो को रैंक करने के लिए, टाइटल में डाल देता है, बट ऐसा नहीं होने वाला है, so don't worry, Redmi 3S Prime में नहीं मिलेगा, Redmi 6A में मिलेगा, भाई, ठीक है, अभी भाई, Note 7 Pro में कब मिलेगा, चल तो रहा है, लाई, भा क्लॉ, ओपी भाई, यह देखो, हाँ, पता नहीं क्यों आज इनके लाइव में तो आवाजी नहीं है, यार मतलब मेरा फोन जो है, देखो, वॉल्यूम देखो, आप लोग फुल पर है, लेकिन भाई साब का कुछ बजी नहीं रहा है, मतलब मुझे भी ठीक से सुनाई नही आ रही है, हेलो ब्रादर, हेलो फ्रेंड, आ रही है, नगरवाल भाई, वक्त थे थोड़ा लिंक को शेर करने का, क्योंकि आप लोग कर नहीं रहे हो, तो मैं ही कर देता हूँ, पता है, लास्ट टाइम जो मी बैंट 4 का लाइव लॉंच इवेंट था न, उसके अंदर उन लोगों ने गाना एड़ किया था, जिसके बाद में मेरे वीडियो पर मतलब कॉपी राइट क्लेम आ गया था सौंग के उपर, तो फिर मुझे वो सौंग हटाना पड़ा, और ब बंद कर दिया, लाइव को, हाँ, पोको एफवन में भी आएगा, बिल्कुल आएगा, कल लॉंच होंगे टाइम, कब लॉंच होंगे टाइम, भाई हो सकता है, आज ही बता दे, बट अभी फिलाल चाइना का ही पता चल सकता है, अगर चला तो, इंडिया का अभी पता नहीं ही चलने वाला है, ठीक है, और, ओके तो लाइव देखने वाले लोग 36 हो गया है, फिर से घटके यार, मतलब, एक तालिस पर चले गए थे, हा, कोई बात नहीं, वैसे अभी इवेंट स्टार्ड भी नहीं हुआ हो जाएगा जल्दी, जब तक हम लोग गफी कर लेते हैं, सरोज स्टॉप स्पामिंग, ओके, विच एमाई फोन इस बेटर अंडर 12 to 13 के, दीपक भाई, मैं आपको कॉल करूंगा, अभी ओफर आए वे हर्ष भाई, 240P में देख ले, और ये क्या है, अलर्ट, 50% डेटा यूजड, अरे नहीं हर्ष भाई, मतलब हर्ष भाई मेरे बारे में बता रहे थे, कि मेरा 50% डेटा यूजड हो गया, एक्चलि देखो, 50% वो मेरा 2GB वाला डेटा, मतलब 1GB वाला डेटा है, और ऐसे मेरे मैं कम से कम 5 घंटे लाइब कर सकता हूँ, ठीक है शोयब भाई, आवाज बिलकुल ठीक है, और कौन सा गाना, अरे कोई था म्यूजड वगएरा, उसी पर आया था स्ट्राइक, तो मुझे वो हटाना पाद, ठीक हो गया, कोई दिकत नहीं है, कब तक स्टेबल आएगा, वाँची सेट कर रहा है, ओके, लाइब में कनेक्शन इसु डिटेक्ट हुआ है, पतनी क्या है, कंटेंट इसु डिटेक्ट है, आगे अलो, कॉपी राइट आगे, we have detected कॉपी राइट ओडियो इस्ट्रीम, जो इस्ट्रीम ने भी तैंपरीली ब्लॉग, इस्ट्रीम चल र राइब भत्त वी लाइब आrene जिएजय सेट कंने में याइब मेरे राइब में पीघिये सेट डिवांची अिछैन 스ड — फुपी राइब कर दन के कांट ली तूУट्ष रहीं ब्लॉग वी में ओूँमें स्ट्रीमगैं इस प्ट्राइब पटें डिज़े यामें तिरीम या झाल में एकोंचे Cristoanta. सैभॵेग करेสब्सक्झे का क्राँनिक कुछ्छा प्रभा चूर चाहिए प्रावाज क्राव friendship? अप्रइश कर लिए में ग्रणão सुन्पाराओ…. झाल में एकुछाँ क्या क्राव जानना संप्कंछाचां एकक में एक।ब्सक्ट प्रावा I really am the Mr. Gain who worked for a lot of okay guys again strike आ गया है और strike जो है वो कुछ इस तरह का है कि we detected copyright audio in your stream अभी जो music बज रहा था इनका चाइना वले MIUI का उस पर भी आ गया यानि कि अब इस live stream से जितने भी पैसे आने वाले है वो मुझे नहीं मिलने वाले है वो music company को मिलने वाले है ठीक है अभी मैंने music बंद गर दिया है अब से music नहीं चलेगा यह फालतू भाशन दे रहा है हमी लोग गब करते है बैटरी लाइफ नेटमी note 5 pro की यार अब क्या अच्छी होगी दो साल पुराना तो आपका फोन हो गया है मतलब अब उसकी बैटरी लाइफ का क्या आप उमिद रखते हैं लेकिन हाँ यह तो सच है एकदम की MIUI 9 से MIUI 10 के आने के बाद बैटरी की काफी प्राबलम हुई थी और I hope कि 11 में ठीक हो जाए क्योंकि 11 में बहुत सारे power saving mode डाले गया है ठीक है और अब यह अपनी तारीफ कर रहा है कि मतलब यह क्या-क्या देते हैं जो के हमेशा करते हैं चल रही है चल रही है इस्ट्रीम बढ़ वहां मेरे पास जो इंपूट पोर्टल है वहां पर दिख रहा है कि content issue detected और audio जो है मैच हो गया है किसी म्यूजिक से ठीक है कोई बात नहीं पढ़िया है चलने तो बस इस्ट्रीम चलता रहे नहीं म्यूजिक वाला वडियो नहीं चलाओंगा पक्ता जो है बड्रीम परिख वहां में तो इस्ट्रीम थास्ट्रीम थाम्रों स्मॉर्ण यहां में परूब स्ट्रीम अंदफ चलने रहे जले वह बिवर्द पर शोड़ है बाई उन्तीस लोग देख रहे हैं ठीक है सॉरी पैंतीस लोग देख रहे हैं और स्ट्रीम में लोग नहीं बढ़ रहे हैं यार थोड़ा बहुत शेयर कर दो वैसे तो पैसा आने वाला है नहीं वर फिर भी कर दो शेयर आपका टेक दोस्त भाई मी नाइन एक्स मी नाइन है हाँ भाई मी मी मीक्स 9 भी होगा और वो इंडिया में पता नहीं आएगा की नहीं आएगा तो उस पर हम बात नहीं कर रहे हैं भाई रेडमी 6 के लिए पांच मंथ हुए हैं और बैटरी 8 घंटा चलती है भाई रेडमी 6 की बैटरी एक्चुली में कम थी पहले से ही और 10 इंस्टाल होने के बाद उसकी बैटरी और घटा हा हो गई ठीक है तो मैं समझ सकता हूँ आपकी प्रॉब्लम चलो अब एक रिक्वेस्ट है सबसे ध्यान से सुनना डिस्क्रिप्शन में आप क्लिक करोगे तो दूसरे लाइन में आपको एक चैनल की लिंक मिलेगी ठीक है वहाँ लिखा हुआ है सब्सक्राइब चैनल का लिंक फॉर लेटेस्ट MIUI 11 निउस उस चैनल को जाके सब पहले सब्सक्राइब कर लो ठीक है यह पागल क्या बोल रहा है भाई बोल रहा था पता नहीं भाई मुझे नहीं पता पढ़ता हूं मैसेज जब तक आप मेरी बात सुन लो जैसा कि मैंने कहा यह भाई अपने पुराने प्रोड़क्ट की तारीफ कर रहे हैं फिलाल वह अभी मतलब इवेंट स्टार्ट नहीं हुआ है ठीक है तो बस मैं देख रहा हूं कि किसने किसने सब्सक्राइब किया है तो बस जल्दी जल्दी जाओ और वह छोटे वाले चैनल को हमारे जल्दी से सब्सक्राइब कर लो 35 लोग देख रहे हैं कितना लोग जाते हैं लड़ जाओ उनसे और वह आपको बैटरी रिप्लेस करके देंगे ठीक है कुछ बोला ही है को कुछ नहीं चाहिए बैटरी रिप्लेस करो बस इतने बात बोलना रेट्मी नोट 7 में नेटवर्क प्रॉब्लम आ रहा है हां उसके लेटेस्ट अपडेट में नेटवर्क प्र आएगा की नहीं देखो रिप्लेस नोट 4 का कंफॉर्म नहीं है 50-50 है लेकिन आज कंफॉर्म हो जाएगा या आने वाले एक हफ़ते के अंदर कंफॉर्म हो जाएगा जो भी होगी ऑफिशियल न्यूज अप्डेट्स वाले चैनल पर मैं डाल दूँगा मैंने कर रखा है सब्सक्राइब शुक्रिया रोही भाई मैंने आपका कमेंट भी देखा है ओके अभी सिर्फ एक आदमी ने सब्सक्राइब किया है चलो कोई बात नहीं एट लिस्ट 35 में से एक आदमी तो गया और यह अब वो अपना टीवी का एक लांच कर रहे हैं जो के 43, 55 और 55 इंच के मॉडल में आएगा चाइनीज में क्या लिखा हुआ है वो तो नहीं पता बड उसके आगे प्रो लिखा हुआ है अब कौन से टीवी है भाई उपर वाला जाने in your living room or in a smaller house and also all the products have LCD compared to ordinary TVs the full screen TV has a lot of advantages and characteristics but for the interest of time I will just pick up some key points the most important thing is that the design in the full screen means that it has a very very narrow bezel as you can see that on the left you can find the image of the ordinary TV with very wide bezel but on the right we have this special designing for full screen so it almost has no bezel so it can provide perfect experience to the viewers and also the effect is very impressive just like you are immersed in this real scenario भाई ये इवेंट हो रहा है चाइना के बीजिंग शहर में और बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने पहले से कर रहा था एटलिस मुझे बोलना नहीं पड़ा और हमारे दूसरे moderator भी जुड़ गया है तो अगर किसी का कमेंट एस्पाम में गया तो वो देख लेंगे थैंक्स भाई बताने के लिए Redmi Note 4 के लिए और मेरा कमेंट नहीं पड़ा सौरी रोहित भाई फिर से कर दीजे यार उपर चला गया अब बड़ा दिक्कत हो जाता है मतलब क्या बता हूँ मैं थोड़ा मैं लिंक शेयर कर रहा हूं जब तक ओके अल्मॉस्ट एवरी एमाई फोन मिउई 11 मिलेगा बट ओल्ड फोन में नहीं मिलेगा बिल्कुल सही जैसे की रेड्मी 3S प्राइम को तो कंफर्म ना मिलेगा बाकी देखते हैं और हाँ रेड्मी नोट 8 प्रो में ओवर हीटिंग तो आ रहा है अब देखते हैं कि रेड्मी नहीं मिलेगा और एक दो तीन हाँ भाजी मुझे मिउई 11 आज होने हैं लॉंच हाँ भाई आज ही लॉंच होगा सिदार्थ भाई और रेड्मी 6 में पाई अपडेट आएगा पाई अपडेट तो आ गया है 6 में कुछ लोगों का रिवोक हो गया था फिर से मिला फिर आया फिर गया ऐसे ही चलता रहा ओवरल ओल मारलो आ जाएगा बट कुछ सिस्टम इशू है और गुड नियूज यह है कि अभी तक में मतलब दो लोगों ने मिउई 11 अपडेट वाले चैनल को सब्सक्राइब किया है यानि 1712 से 1714 सब्सक्राइबर हो गये हैं चलो ठीक अब आपकों पचास लोग गये थे हाइस आज नोटेट प्रो का रिकॉर्ट टूटेगा क्या पता नहीं यह 5G फोन के बारे में बात करें चलो थोड़ा देख लेकिए तो बात करें चलो थो अबकॉमिंग अच्छों को अबद शनेंग चलो प्रों के बात करें बात करें च दिए का फुर्ट कुर्ड़े तुर्ट बचार देह कि लिए कि रुम्त करें चलो थे मॉ小 को सप्पटैंट अज्से प्रहुस्कुराज पार्स कि आपके आपनिगार द्धिर आपके बार्षयर्ट में करें। बुर्ट में यह डिस्प्लेश में आपके आपके चांपे आपके जो है तुले गरें। ओके गाइस डिस्प्ले पे जो टीवी आप देख रहे हो यह टीवी जो है फाइवची टीवी होने वाला है 8K recording मतलब 8K stream चलेगा इस पर ठीक है मतलब 8K तक चलेगा तो बहुत बढ़िया बात है chat disconnected please wait a while for reconnect पता नहीं chat क्यों disconnect हो गया खेट जो भी है यह आप देख सकते हो यहां पर अच्छा मेरा नेटवर्क इशू हुआ है की जो कुछ पस्टोर गुट्स्थ粘 कर अच्छने का दोonomाच का लेइत कि विपट्स विवी जो कर्ताफ का और उतक Polsce जो ऑल च definiищ थम प्राफ में डाच्छ में molds में साय के पखाब साथ मौ प inflamant वीज़ पार बार ूमीड़ फ inc I so the उसे आड़ जे वहाले यहाले जहाले कि अर्बास्ट गार। कि एम एंद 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 एंगाने यह सुखने हो फिसंध वहाले थित्फमिश एंद एंद आप याद हैं मुझे और चाइना वालों के हिस्ट आप याद हैं मुझे और चाइना वालों के हिंदी नहीं समझ में आती है लेकिन यह उनकी लैंगविज है यार मतलब उनको भी हिंदी नहीं समझ में आती है अर इस टीवी का प्राइड भी रिविल हो गया है 1499 युवान 43 इंच के लिए और 55 इंच के लिए 2399 युवान और 65 इंच के लिए 3399 युवान ठीक है और इस पेसिफिकेशन की मैं बात करता हूँ जो मैंने लिख लिया है और यहाँ पर अगर देखें तो इसके अंदर Amlogic का T072 का प्रोसेसर लगावा है जो के एक 4 core 64 bit 12 nanometer का बेस्ट प्रोसेसर है और इसकी स्पीड जो है 63% इंक्रीज हुई है पहले से अभी के बनिश बद बोली बोली ना अच्छा अभी के लाइब कर रहे हैं लाइब कर बात करता है लाइब ही 1499 युवान का मतलब कितना होता है रुको मैं बताता हूँ अभी कुरत अभी के लाइब कर दो कि अपकर हुआ है। अभी कुरत The entire series of Mi 9 Pro is supportive of 5G, it supports all three carriers, two SIM cards, and those are some of the new products from our competitors. In comparison, our product supports all three operators when it comes to 5G experience. Well, I've tried it out, personally, myself, and I've got to say, it's amazing. Here is a table for comparison. In our test, compared to 4G, it's 10 times faster. In our laboratory test, it's 2G BPS, and its road test is the speed. The game was 1.78G BPS, and if you compare its performance from 4G, it's 10 times faster. Of course, our numbers are dry, but let me give you some examples. For instance, if you were to download a game that is 1.89GB, it takes only 15 seconds. If you were to download 100 songs, it'll take you only 3 seconds. If you want more to download the music, you can do it, it's 10 times faster. It's not confirmed, but if you go to college, do not wait. If you go to college, do not wait. It's okay, okay. Is anybody Tamil, sorry. I don't have Tamil. I don't have any. Don't go with your time. नहीं जाके रूंचा हो मिउआई 11 के फीचर एटिसी के अलग वीडियो बना लेना हा भाई वो सारी मिउआ 11 के रिगार्डिंग जो भी यह बताएंगे है और उस तब की वीडियो जो हमारे मिउआ 11 अपडेट्स वाले चैनल पर आएगी जिसकी लिंक मैंने अल्रेडी दे मी 9 pro की शायद charging speed देखा रहे हैं और बाकी processing speed देखा रहे हैं मैंने बंद गर दिया audio कहीं से फिर से कोई strike ना दे दे इसलिए और नेक्स्ट वीक से आएगा चाइना में हाँ इस फ्राइडे से आने की बात हो रही है अब यह देखा रहे है charging speed की मी 9 pro 5G में बहुत speed charge होता है as compared to me 9 4G अच्छी बात है और ओके आगे बढ़ते हैं sometimes the 5G experience is so indescribable that you will only be able to tell how great it is only when you try it out yourself by the time it has come so the Xiaomi Mi 9 pro has 7 antenna no matter how you hold it in your hand you've got very good reception when I look at a product of my competitors which they claim to have over 10 antenna but when you take a closer look at it these are Bluetooth 4G 5G all together but this is the 7 5G antenna that I am talking about here and when it comes to its performance now it's equipped with a snapdragon 5 855 12GB the most powerful so far and it's CPU GPU 8 guys me 9 pro can under me 9 pro 5G can under a snapdragon 855 plus processor लगवा है और अभी फिलाल उसकी तारीफ चल रही है तो चलने देते हैं 112 gigabytes in its internal storage that is mainly because in the era of 5G I believe the content is going to be a lot bigger so you definitely will need to use more space so when I read comments on one some of them say wow it's essentially a hard drive with such a big hard drive you can store whatever content you'd like I believe that in the 5G era there are going to be a lot of challenges because the download has become so fast the energy consumption is likely to go up and enhance heat dissipation or cooling has become the most difficult problem so we use the VC cooling system probably to many of you VC cooling is such a foreign concept because in most of the cases cooling is done either by air or by water so let me explain a little bit in the past all the flagship product or use a technology called the heat pipe cooling which is built with a copper tube but in the age of 5G the cooling is converted down by VC liquid cooling then what technology and I talk about here well it is called vapor chamber liquid cooling essentially this is a copper plate with a it is very porous filled with liquid so when it is cooling it can take place in two directions compared to copper tube cooling the efficiency of heat dissipation the efficiency of heat dissipation heat conduction is a lot higher which is why VC cooling is selected for our premium flagship products and we also customized built a L shaped VC module it is about 1100 square millimeter and as a result of that the temperature of the CPU can be brought down by the with a staggering 10.2 degrees Celsius so that delivers top performance with top notch cooling and that is why it scores at 497,700 and it also has a 4000 mAh battery and even when you use it very heavily for 7 hours there is there is still a significant proportion of the power left 21% to be more precise so this time around there is also another area where we invested heavily because with this powerful battery we also provide triple fast charge first 40 watt wired fast charge probably you would say what is so special about that okay sorry 5 minutes 5 minutes 20% and 48 minutes 100% we know that we know the latest charger we know the latest charger which is 1000 rupiah which was in India which was white color which was in India which was in the last hour and we see that 40 watt this charger this charger this charger is actually 45 watt but the phone charging is 40 watt this charger xx this charger from that message we know why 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 बिल्कुल भाई चाइना में स्नाप ड्रगन रेट में 6 में पाई अपडेट ओके तो यानि कोई नया कमेंट नहीं आया है अभी बीस लोग देख रहे हैं हेलो भाई पॉफेक गेजट क्या है ले बाई और यह वही देखा रहे हैं अपने चार्जर से मी अपने 45 वार्ट से मै के 45 वार्ट को शायद कंपेर करने की कोशिश कर रहे हैं I think में भी पता नहीं हलाके एक साइड नाइन प्रो लिखावा है और 45 वार्ट मैक बुक लिखावा है कहना क्या चाहते हैं चलो जो भी कहना चाहते हैं देख लेते हैं आवाज देता हूं मैं फुल-time hello bhae ha hello it's very well done to those colleagues at the department of our cell phone and apart from that we also this product also comes with a 30 watt wireless super fast charge when the wireless charge first came out I said it was going to be enormously popular I remember 10 years ago I bought a cell phone that can be charged वार्ड है बूकरशने बीसी पुलियोंटी सच्छाटी है। and we are supportive of 20 watts so we win, compared to other competitors over the past two weeks Apple still 7.5 watts competitors 27 watts who claimed that our performance was not as good as theirs but no, let me tell you what we can do our 30 watts so we win once again what benefits are there with a 30 watt ragged charge well, that means 50% in 25 minutes 100% in 69 minutes amazing experience almost indescribable with any language I mean, as long as you've tried the world is charged with Unicro there is no going back and this is another test that we did with two mainstream chargers we did a comparison one with an 18-watt wired charge the other is a 27-watt wireless rapid charge the blue is 18 the green is 20 whereas the red line is the 30-watt wireless rapid charge so as you can see it's even faster than the wired charging so if that is the case why do you need a wire anyway? so that's why I said as long as you've tried the wireless charge of a Mi 9 Pro there is no going back which is why I believe in the age of 5G wireless charge is going to be the trend it's definitely the way to go I didn't hear a lot of applause do you think that is not good enough? if you think it is good let me hear more applause because the louder you clap the greater the incentive there is for everyone else in the industry okay guys so these people are talking about charging but now these people are talking about wireless charging and they are saying that Mi 9 Pro 5G there is a 30-watt wireless charging support we need faster charging which is why we did our best to make our share of contribution to wireless charging and today I delivered to you the 30-watt rapid charge this is amazing because this is 7-watt charger which gives 30-watt wireless charging support as you can see on the screen let me explain to you first of all it's standing here in the past when we did the wireless charging we adopted the structure that is very similar to that of Apple we thought it looked elegant but the problem is once you place your phone on there you are not really sure is it charging is it not charging because you don't necessarily see the sound there which is why Zhu Yin the head of our design department told me that what if we change it to a stand because that way you don't have to worry about this anymore when I first hear this idea I didn't really think of it as a very big deal but after trying it out for about a month I can see it is so much better secondly rapid charge definitely generates a lot of heat but the heat detracts from compromises the efficiency for safety consideration of course so apart from technology heat dissipation is another very important consideration for the design of cell phone and our colleagues came up with an idea to use the wind cooling system using the electric fans and the wind is blown out of from the fans from the lower part this has to cool down actually scene here is that I can't mute the sound because the board is written in Chinese and the head is also speaking in Chinese but there is someone who is interpreting it in English so that people can understand it in English so that you have to use Chinese audio and English audio both on the side okay and this adapter charger is 199 yuan and also we made a breakthrough in the horror pack 50 watt rapid charge and this horror pack is 199 yuan and this horror pack and this horror pack and this horror pack is 199 yuan most people would say why donts you produce a bank with 100,000 and this money is now this power bank which gives 50 watt of charging to support its money this power bank which offers 50 watt charging to support it is and I have and 20,000 it is it is इसे मैंने इनकी ओडियो थोड़ी कम कर दी है मैं ताब भाई ताकि मुझे भी समझ में आ सके कि वो क्या गोल रहे है और आप लोगो को कान में भी दिककत ना है अनाउंस्मेंट डेट अभी नहीं आई है जल्दी आजाएगी और भाई तू म्यूट कर दे अहां भाई बिल्कुल सही का चलो तो ये इनका एक नया प्रोड़क्ट लॉंच हुआ है जो पचास वाट का एक पावर बैंक है इसकी कीमत क्या है अभी वो नहीं बताया है इन लो अग्यां का है दो समेंगे युआं का मतलब हो गया बहुत पैसा यह मतलब बहुत जादा हो गया ज़गे इन हजार रुपए के करीब हो गया जो कि सच में बहुत जादा है 10W wireless reverse charging, what is the use? You can use it to help your friends to recharge, to recharge their batteries, to help your friends out. So your mobile phone is turned into a chloroquine. We did a test that if you recharge your friends' iPhone, you can charge it. ओके, तो जो लोग live में नए जुड़े हैं, उनके लिए एक छोटी सी information, description में एक channel का link है, MIUI 11 updates, उसको जाके subscribe कर लिजे, क्योंकि इस वीडियो के बाद, डीटेल वीडियो बनेगी, हिंदी में हमारे तरफ से, वो उसी channel पे पहले आएगी, और वहाँ पे आपको MIUI 11 के सारे news जो है, मिलते रहेंगे, अभी ये iPhone X, S से compare कर रहें है, खुद को, और पता नहीं किते दर रहेंदा compare करेंगे, अब ये दिखा रहे हैं, की, P30 Pro फोन जो है, Huawei का, उसका 5W का charging है, और Mi 9 Pro का 10W का charging है, और दोनों को compare कर रहे हैं, की दोनों कितना जल्दी चार्ज होता है, तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, सिर्फ 30 मिनट्स में ये अच्छा का सा चार्ज हो गया, और ये भाग गया, अभी तुम्हें देखी रहा था, चलो भाग गया तो भाग गया, एति ये ङुर में तुम्हें, और ये चुम्हें सकता तो निंड थार्मी, खिबोन मेंगा में आख, उ rhज ठाज हो सकता क्रीन हो और में भाग फो स।ارमी शामी, ए३े कार्ण 2 ऐ भालहे ।ुम्हेंत पिसे वैं हो आप you can recharge your earpiece receiver you charge it for five minutes and you can listen to the music for one hour and also you can charge your smart watches and other smart devices like a toothbrush and when it comes to charging safety comes first and this triple faster charge okay new comment me 9 pro india me kis name se ae ga dhekhte hain bro abhi kuch kehna muskikil he filal me uai 11 dikhayye dikhaya kya nahi bhai me uai 11 abhi tab nahi dikhaya hai dikhayega wait kare raha me uai 11 ke feature ke baare me bhi bataayega yeh log jaanke hain ki mi uai 11 hi sabko pasand hai isle eusko aatka ke rakhata hai dheer se dikhane ke liye so that is me 9 pro the flagship smart pro abhi me 9 pro ka specification बता चुके हैं यह लोग कारीब भी हो चुका है comparison हो चुका है अब बचा है इसका price बताना आहां इसमें 4000 image की बैटरी है यहां पर लिखा हुआ है और 512 gb का internal memory है और 12 gb का RAM है बहुत होता है यार बहुत होता है टी होता है यहां अब लिए होता है उतरी है ब 한कोसा राराओ बीकार Кजिब अनियाशन खिरेड़ नां बीकार प्र के ले ई KenCiब 35 5g फ्लक्षिप प्रॉडक्ट शुट हाओ नहीं एक्स्रीम टेक भाई इनका यही नपलब काम ही है इसी करह इन लोगों को बताना है तो मॉज ले रहे हैं भाई यह लोग मॉज ले रहे हैं और एक्स्रीम टेक भाई क्या हाल चाल कि अटे शुट अचह टेसंग को व्र बाई बhr lens नव्लाइट वह मॉज ले रहाए प्रॉटिया हмов है लेया है इस डिवाइस के अंदर एंटी ग्लेर ग्लास दिया गया है तो बटान के युंद युद टो रड़ सिव इस तसंस अ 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 अिति हो इस अ अ अ अ अ अ अश अ ऑन अ अ अ अ अ अ झौ न अ अ अ अ आ अ में नाइन के कलर और डिजाइन के बारे में बातचीत हो रही है थोड़ा दिर और चलेगा ये बातचीत लेयर और बातचीत कि क्या ले बातचीत अश्यों अवाभ और नतिव क्या बातचीत लेयर लेक्ष लेक्ष खिल्वन के लिव र्वाभ लंच विव बातचीत कमेंट देखियते हैं अभी ये फोन के बारे में बोल रहा है यार मैं भी बोल रहा हूं सही बता रहा हूं कमेंट आया है एक्स्ट्रिम टेक यहां से शुरू करता है एक कमेंट इन्ट कर लिया और यहां से मीनाइं प्रो इंडिया इंडिया भाई रिड्मी 6 प्रो शायद भाई याब मुझे दस हजार में आठ सो पच्पने स्ट्रापर मिलेगा महजाब भाई आपको मैं बता दू न काम जिनके 10,000 के आउस पास हो गया है तो आप चेक कर लेना ठीक है और अरे यार नहीं चाहिए फोन सॉफ्ट्वेर दिखा कोई बिल्कुल भाई यहां तो सॉफ्ट्वेर देखना है निउस इस लाइक डैट मीवाई 11 हैस एई चार्ज और एक्स्ट्रीम भाई सबर सोने से पहले आ जाएगा बिल्कुल बिल्कुल मुझे भी आप प्रत्रों नीन आने लगा है और यह वेट भी बता रहे हैं क्या 220 गिराम 218.5 गिराम 217 गिराम हद है हद है यार वेट भी बता रहे हैं चलो सही है इन्हीं की मौज है देखना तो पड़ेगा क्योंकि हम लों को 11 का १ Pode कि व caip भी चेसैं कैई भी ब neurosoimesरण को बिल्यो नीश कीजा एप भीfik है गिस्या अप्र प्ल्स chips एप संधक्ताश फ peculiarly व being पहु़ बखले हैं है इन्हीं है ऑन्हीं कैई नीश व्याचे एस प्रत्र च इसा होित पार संध को कि एभ और रहे हैं पार नीश ओके फाइनली फोन इन लोगों ने हाथ में लेके दिखा दिया फाइनली एक सिल्वर टाइप का लग रहा है और एक ब्लैक का लग रहा है अधानियु प्रो का करेंट प्राइस कम हो गया महता भाई चेक कर ले ना मैं बता दूंगा थोड़ी दिर में जस्ट आ मोमेंट मी नाइन प्रो का कितना मेगा पिक्सल कैमरा अभी वह नहीं बताया है भाई वह बाकी है 6.3 इंच की एमोलेट डिस्टले है अभी तक की न्यूज के हिसाब से और सबर रखें चाय बना दू अर्य महताब भाई बिल्कुल चाय बना दू मुझे भी पीना है खीचो भाई सबकी फोटो खीचो और वाइट एंड ब्लैक बिल्कुल हर्शित भाई वाइट एंड ब्लैक कलर में आया है और मैं लिख लेता हूं वाइट ब्लैक 6.3 एंच एमो लेड डिस्टले ओके लिख लिया हाओ ये चाय मिल जाए तो नीन भाग जाए मैं भी देखता हूं धर में चाय अवेलेबल है के नहीं देख क्या आता हूं हेलो गेमिंग भाई शोयता ठीक हूं आप बताइए नेन से जागने दो मुझे फिर चाय बनेगी मेरा तो पानी पी के काम चाहिए अब जादा ही लंबा खिच लिया आइटिंक मी नाइन प्रो का मतलब परचार बीस पचीस मिनट से तो चल रहा है बिल्कुल बहीं बोरिंग होता जा रहा है क्या किया जाए उपर से अभी कैमरा के बारे में बताया ही नहीं है यह नहीं कि यह पांच मिनट तो और चलेगा ही चलेगा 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 कनफर्म का नहीं से? आई एम टोटली फाइन बट आइम वेटिंग फॉर मीवाइन फॉर्स लूप बिल्कुल हम लोग भी उसी का इंतजार कर रहे हैं कि मीवाइन का फॉर्स लूप कि यह कब देखाएंगे बट इसमें अभी थोड़ा टाइम लगने वाला है आई थिंक कि मी नाइन प्रो के बाद देखा देंगे शायद देखते हैं और मयूर भाई मैं तो चाय पी रहा हूं अरे बाई गुड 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 एक्स्ट्रीम चपल में को इनके उपर और ओके तेको गाली मत लिखो भाई बिंडॉं टाइ जो भी नाम है आपका गाली लि ऐसे बात करने बाद एकाली है यह बैद खार विख भी साने की यह गाली है यह बात करने जो को इस फिर मैं अगे शिर्ड आर है यह बिल भाई में देख कर दो एक कि वाली है कि अ सबस्क्राइब ग्रॉम्ट एिज सिर्फ फिर जो तो आ अए बाल्प कोमानगे नियुक्जिते कि अब है we आए बीजियोरों को लाइक से अनलौ सा स्थिर्जिया ताहिका किर दना उसक्राइड गत्ट मुद्ट युड्टन 7. So, this cell phone has been released for well over six months, but it is still considered a state-of-the-art product when it comes to photo-taking, and it's also very cheap, because and now it's just around 2700 RMB. Now, let's take a look at this hardware. It has a 1600 RMB wide-angle, and it also has an AI 12MX. camera. It also comes with a laser focus, which allows us to get focused very quickly, even in a completely dark environment. So, to produce a good photo, you don't just need hardware, but also very good software and a very good algorithm. But sometimes, because we are pressed with time, with product launch, surprise, there is always things that are not quite up to our satisfaction. Or in other words, there is not sufficient time to readjust the focus. So, if one is able to improve the focus, our DUX marks ranking will be moving up, I'm sure of it. I don't know if you still remember this, but last year, MixRS, dual color is also used on Mi 8, also on Mix 3. The same technology has been used on three product, and after readjustment, there is a significant improvement in terms of their performance. So, now, with Mi 9 Pro, we focus the 100% of our focus on software algorithm and focus readjustment. So, let's take a look at some of the pictures. So, it's a road, blue sky, very, very, very beautiful. Here's another picture, long by the lake, with all the floras, all colors, very well balanced. And, when it comes to taking pictures of people, it's also very lively, very vivid. It also comes with a 20MP front camera. This is a photo that we took with it. We also had another photo coming up. So, as you can see, Mi 9 Pro, on the basis of the previous edition of Mi 9, has a significant improvement in algorithm refocusing and software. We also want to deliver a good experience in every possible way with this flagship product. So, we did a lot of interviews, a lot of surveys with our consumers, and hence, we improved the experience in the following four areas. Starting with vibration. Over the years, we've been using linear motor. And, for quite some time, everybody was asking me to introduce what we call the horizontal linear motor. And, precisely because of that, this time, we've got a very big horizontal linear motor. Then, how big I'm talking about here? Here is a comparison. Engineer told me that it is probably the biggest of all Android phones. So, this horizontal linear motor for non-hardcore fans might be difficult to understand, but essentially, with the help of a vibration motor, it has the ability to mimic the sense of vibration. Let me give you an example. In example number one, once you touch the screen, there is a haptic feedback that gives you the sense of operating a mechanical keyboard. I've been using this product for the past two months, and I feel it's amazing. And, when you readjust the focus, it gives you also a mechanical sense. It can create 150 different senses of vibration, thereby offering you an all-immersive experience when you're playing games. So, this is something that we have invested heavily in. And, I encourage all of you to try it out. Secondary NFC, this is also something that we have invested very heavily over the years. We were able to support the bank card, the bus card, and also the card that enables you to access your apartments. But, two functionalities are added in here. The first is to integrate capabilities of ID. Our pilot project is already on the way in Shanghai, and hopefully that's going to be scaled across the entire country, ASAP. And, what that allows you to do is to check into the hotel or check in at the airport as easily as possible. Over ten years ago, I was at the airport. I also lost my ID card because I had to take it out so often. But, as a result of that, I wasn't allowed to board the plane. So, in that situation, this invention would come very, very handy. And, we also worked in collaboration with Xiaopeng card. So, now the NFC is also supportive of DUR. They have actually made a NFC chip, and now that's the promotion of the chip. Overall, okay. I won't say anything about the chip. Because, these people don't put NFC in the phone. So, what do we do with the chip? That way, all our users will certainly have a better experience when they purchase those car models. So, I think that is a very good suggestion. Now, the quality of sound. Another breakthrough that we have made over the years, over the recent months, is our plan to raise the quality of the sound in a very comprehensive way. This is something that we have been working very hard on. For instance, not long ago, we released a Redmi, which retails at around 1,000, with the ability to process the quality of the sound. So, as you can see, our audio department has done it all. And, this time around, there is no exception. And, here's what they did. 1.04 cc, the biggest sound chamber. In fact, the bigger the chamber is, the better the quality of the sound is. So, this time, with Mi 9 Pro, we installed in it the biggest sound chamber in history. 1.04 cc. And, we also introduced a true wireless Bluetooth earpiece. This can definitely rival any model produced by our competitors. To start with, our cell phone, our earpiece, are both supportive of a LHDC Bluetooth high-resolution sound. That offers much better experience. Very easy to use, because you, with the press of just one button, you get connected almost instantly. Okay, guys. So, Xiaomi, Air.2 is launched. Actually, Air.1, I am going to take it very quickly. You will see a very secret thing, but I have leaked it. It's not a secret thing, but I have leaked it. It's not a secret. It's 399 yuan. It's 399 yuan. It means, wait for a while. 4,000 rupees. And, as of the end of the last month, our active monthly users are 49 million, almost the country's number one. 5,000 rupees. This AI-enabled assistant, what's special about it is, the more people use it, the easier it is used. Because, that way, you'll be able to collect a lot more information. MiEye is so popular. That's mainly because of the hard work from our MiEye department. And, also, because we've got a lot of terminals. Stereo, cell phone, almost all the devices. Why, you guys, you can play a lot. I'm not playing. Why are you watching because they are Mi fans. Die hard. It's right. It's right. It's right. What's the benefit of the launch of the Mi Air.1? Mi Air.1 will come soon. I guarantee you that, if you want to buy a link to India, I will provide a link to India. If you want to buy a link to India, you can buy a link to India. You'll find a link to India. So, wait a minute. This is a finish film. When you are going to Mi Air 11? Just a little bit. The launch event is a launch event. This is a launch event. It means, I don't have to eat. If you recommend taxable or you will be able to buy a link to the Mi 9 Pro. So, 12 GB, 182 GB, price, 3991. How can you buy? Yup. I am totally big fan. I am totally big fan. I am big fan. Account of Xiaomi. AC of Xiaomi. Round to hell. Redmi Y3. Update. When you first know about update. Then, the price is more. The price is more. The price is more. The price is more. But, Air.1 Approx 1500 i elle. In India, you will get roughly. The price is 1000. The price is India. In India is $1,000. In India, you will get less. The price is worth. In India means they will get more. You will get more. A voice voice. A male voice. I asked the designer. Why do we need it? Well, they said because we have not only female assistance but also a male assistance. this is about gender equality I've also been told by girls when I talk to a child, when I talk to a girl if I am talking to a girl, it feels a little awkward and I guess it might be more interesting if I were able to talk to a boy so here it is and this is already the 3.0 version and with this version you were able to engage with him continuously and very naturally what do I mean by that? in the past, every time you started a con you will have to start with me, I, me, I, me, I that is repetitive, that is boring but now you don't need to repeat it every single time and you can cut the conversation short any time you want for instance, this is an example to order McDonald's with Mi Ai I will check that with my family who are going to check out a lot of my children and I will take a full time for someone who is doing this and they tell us they have to come up our lives and they have to come up our lives because it is the first step that we are going to be able to do it since we have to get it to the rest of the year and you are going to be able to do it जो आम आड्टे के उन्हाव करों इते हैं सभी आ कंपन हू हू ये जो है अ Cemaly ये ये सब करे Ezra और हो और दो आसे जिए. कर दो तो और रिदित ने ने मुटना अ झाना है कि अ कि अ वैकनी पॉटर की उने कि उने यह कि इना है जब आप नविए कि गडिम धूस्वा से उने कि अ बड़ते हैं बड़र थे सीदिवा कि आ तो आप आप है तो प्लाभ झाल कि आखिए इता है। करें अदू को southwest works्षु में करने सर फज्लाष इता करने कर दोंते कर दो बालो कर दो कर दो कर दो तो कर दो में लेले नुटित मी8ोडी ते लिए की ऑमी नीचोड़ और वाला सिव जाला है स्बब्स्ट्राइब स्ट्राइब ग्दा इप अप्राइब की अवाट है 4,000 mAh, triple fast charge system, and a super large horizontal linear motor, AMOLED, and it is a very light and thin 5G flagship smartphone. In addition, we give the consumer one year of free use of one TB of Mii cloud capacity. As it is really informative, I will put all the key points here, and you can take pictures, and you can read them carefully afterwards. How about price? That is also the most tricky issue for me. Actually, I don't know. Actually, there have been a lot of people attacking Xiaomi online. They said that the price of Xiaomi 5G smartphone will be the same as 4G smartphone of Xiaomi. I think it doesn't make sense. Maybe you don't know the price of 5G smartphones of other mobile home makers. After the independence of Redmi or spin-off Redmi business from the head office, we have been working on the high-end market, but still we provide products at a friendly price. But we will not be stuck in the price comparison or competition. The 5G technology has just started. R&D cost is really high, and a 5G module cost is 1,000 higher than 4G. So it is impossible to sell a 5G smartphone at the price of a 4G smartphone if you do not suffer from losses. But if you engage in such a price, you suffer from losses, it will not be sustainable. So, let's get some comments. Let's see some comments. Comment can we look at the comments. This is now comparison. When we come here? When we come here? So, message from 1,00 am to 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 1,00 am. Hello, Bindingo, Thai, how are you? Mewy 11, how are you? It's been for me, but it's time. Yes, it's time. So, how do you know how to know? Is it held for review? It's not that China's people. No, let me not say that. महताब आलम अजीब इंसान है भाई तू जब तक लॉंच नहीं होगा लाइब तब तक मेरा फोन मी उआई 11 आ गया होगा सिद्धार्त हा लग रहा है हमारा दिमाग चाटेगा थोड़ा लग तो रहा मुझे भी यह और अब यह 3699 युवान में क्या लॉंच कर दिया इन लोगों ने भाई लाइस्ट में इंट्रोड्यूस होगा वो मेरे पहले ही बताया था मी उआ 11 नहीं दिमाग हेलो हेलो एक्स्ट्रीम टेक कनेक्ट शर्मा सर्माज में नहीं आया ओके ओके शोयता मिलेगा 101 पर्शन शियोर बट फोन पार्टी कौन देगा यह बताओ और अप टाउन और कितना प्रोड़क्ट है यार लॉंच के लिए मतलब मैं भी परेशान हो कितना प्रोड़क्ट है कितना मी नाइन प्रो फाइब जी सबका प्राइस प्राइस इन लोगों अब तक नहीं बताया था क्या शायद नहीं बताया था ओके तो मैं प्राइस भी लिख लेता हूं सो 369 युवान 379 युवान 4099 युवान और 4299 युवान ठीक है आठ 128 उसके बाद 8256 उसके बाद 12256 और 12512 इतना इतना मेमोरी को ही देता है यार मतलब इतना मेमोरी का हूं क्या करेंगे है आज मेरे कल मुझे किसीने फोन किया था उनने कहा कि मुझे 128 मेमोरी वाला फोन चाहिए capital 코 करोगे क्या उन्हों नहीं मतलब चाहिए थो चाहिए क्यों चाहिए वैचार एक पास जवाब भी नहीं है हम कहा सोच करा तो वह अभी तक सुच रहा है अभी भी यार नहीं बताया था भाई प्राइस से हम को क्या करना इंडिया में और वैसे भी भाई कौन साम लोग खरीद पाएंगे रहने दो ना कोई एतना नल लग ऐसे हो सकता है कमेंट फॉर डाला करन ने 33 मैं मुन्हें धून लिया वा सर्व जी वा ओके सो 32 यह क्या है लाइव इस्ट्रीम थोड़ा गडबड़ हो गया लगता है गडबड़ उनके तरफ से हुआ है ऐसा देख के लग रहा है चलो मैं कुछ इंपॉर्टन बताता हूं आपको जो मैं बताने वाला था बड़ बोल न ओके फिर से इनका पोस्टर आ गया है इनकी वॉल्यूम छोड़ो कुछ फॉन्स के जो है प्राइस ड्रॉप हुई है मैं उसके बारे में बात करना चाहूंगा रेड्मी नोट सेवन प्रो का प्राइस ड्रॉप होके हो गया है 999 रुपया बेस वर्जिन का रेड्मी नोट सेवन प्रो का प्राइस ड्रॉप दिवाली ओफर के लिए 999 रुपया रेड्मी नोट सेवन एस का प्राइस ड्रॉप होकर के 8499 हो गया है और मी 9 प्रो प्लस 5 प्लस MIUI 11 यह लिखा है इन लोगों ने बड़ उसको छोड़ते हैं और इधर देखते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हो मतब मेरे बात सुन सकते हो Note 7S जो है 8,499 रुपे का हो गया है यानि के साड़े 8,000 रुपे का Redmi K20 जो है 18,200 रुपे का हो गया है Redmi 7A जो है डिसकाउंट ओफर में 4,000 का हो गया है Poco F1 14,999 का हो गया है Redmi Note 5 Pro 7,499 रुपे का हो गया है Vivo Z1 Pro 11,999 का हो गया है Realme C2 डिसकाउंट करके 5,499 रुपे का हो गया है Realme 5 8,999 का हो गया है Realme 5 Pro 11,999 का हो गया है Realme 3 Pro 9,999 रुपे का हो गया है प्लस 10% additional discount मिलेगा इन सभी चीज़ों पर Axis Bank और ICICI Bank के credit card पर चलो, so MIUI 11 की कहानी यहां से शुरू हो रही है so अब हम लोग ज़्यादा focus करके देखते हैं volume पर देते था हूं थोड़ी सी with pleasure to introduce you the latest version of MIUI MIUI team is very powerful in R&D in the past 9 years we have released 10 versions and we have developed from the skewer morphism stage to the modern design stage flip card पर मिल रादर प्लोग एक अफिर्ड़ी आप पर देखते हैं in each stage we have been living up to the highest standards that is very rare in the designing community in China now let's look at MIUI 125 when we were still in the skewer morphism stage in that stage our job is to make people get familiar with the operational system of mobile phones for instance when you have conversation with the nature when you are thirsty you want you will ask for a cup of water from a stranger you may say that hi I'm really thirsty would you please give me a cup of water that person might say yes no problem but when you are familiar with that person how would you say that to your friend you would say that give me a cup of water and he would say here you are and this if you are talking to your families or really good friends you would say water and he would say here you are so in the stage of modern designing the interface designing aims to make conversations more efficient just like what has described before so starting from MIUI 6 all the way to MIUI 10 we have been doing so so in MIUI 11 we have taken a step further to remove all the visual clutters that exist in MIUI 10 and only keep the core information making this interface very modern, graceful and efficient and you can get focused on the core content on each page and also we are very careful with color we removed of the sharp colors and all the colors remaining will shift your attention to the content so all the colors will make you focus on the key content messages here and also very graceful and also there is some legacy from the PC era for instance the slide bar on the screen it imitates the function of mouse for instance you can click the things as a wish with the mouse and on MIUI there are a lot of control buttons for bars and it has very good haptic experience we will touch these bars or buttons actually this MIUI 11 has taken the um our success from MIUI 125 to a new height all the interfaces are very exquisite simple and efficient and go yeah000 build khurujan add a Democrat andанов again mo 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 it is sets also users whom bizi using ok mod 5ro from coming soon Redmi 8 Redmi 6 note 5 pro issue पिछले पिछले कार्ट से क्या बात है नीचे ठीक गुड नाइस बोलते रहो नोट 5 प्रो अपडेटेट कब आएगा MIUI 11 आइकन मुझे हो अच्छा नहीं लगा ठीक है अब यह MIUI के इसकी बताएंगे सैंप आलिस वचिंग एए मैं सोच रहा हूं 50 होगा के नहीं होगा मुझे बताओ कोई 50 होगा के नहीं होगा मतलब maximum जो अभी तक गया है वो 47 गया है अब और पिछली बार 50 गया था maximum और एक और रिक्वेस्ट है अब जो लोग नए आए हो यार वीडियो को लाइक कर देना डिस्क्रिप्शन में एक दूसरी चैनल के लिंक है उसको सब्सक्राइब कर लेना वहाँ पर आपको इस लाइब के बाद मीउआ 11 के सारे फीचर्स की वीडियो देखने को मिल जाएगी और पर बहुत सारे वीडियो आपको मीउआ 11 की रिगार्डिंग मिलती रहेगी फुल सांद से बार्भा इस लाद नहीं होगा On Weibo, many Weibo users tell us that we want some, have some thick letters or thick font. In iOS, the solution is that iOS has a switch. You can switch it on to change the text into the bold-based. But this switch only provides two options, that is not enough. But what MIUI provides, at the very beginning we think we might provide three options, but that is also not enough. So we just decided to increase the performance to five and then we start to think about that. Why did we make it remove all the limitations? In other words, in MIUI, when it comes to adjusting the level of boldness of your font, there is limitless possibility. You can always find a font, the boldness that suits you the best. But then we found another problem. When you have the ability to bold and up the letter as much as you want, sometimes it's not really comfortable to look at. So, with MIUI 11, we provide a smart element that can adjust the level of boldness depending on the type of text it is applied to, which means with the titles, the content, the subtitles. The level of a boldness with all these is all very different. And with that, we take the whole different level. Take, for instance, for the very first time, you can see the boldness can be used in a dynamic manner. For instance, when you try to dial and then when you press it, it boldens up and then it becomes thinner. Such experience was almost unprecedented. For instance, this is how you set the alarm, how you set the clock. And because we paid so much attention to details, this ability to adjust the font weight automatically as was the 2019 Red Dot Award. And I would also like to add, this is for the very first time for a company from the cell phone business to receive award in the world of design. And that speaks to our design capability. And now, that's for on a video for you. So, with a positive impact, we will have to complete the alarm. The audio is on a video for everyone. The audio is unlocked and the Macedo. The audio is in a video. The audio is not allowed. It's on the video. So, here we have a video. The audio is on a video. The audio is on a video. There is a video. I'm going to have a video that you can use the audio. प्याली प्यास्ट प्याज। हुआ है सप्सेश सच एस वियू एली एलाव फौ एली एलाव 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 सेश激ाश है दाहने कि आप ग्हां कि अवैसे की प्राइब कर रख डिल्डी आप प्रशिक आपडर का छेघन हो थायर रच रस जांच्य कि अवावडन ट्याश कि रख राव चायर कि अविर्ट, यह क्रिस्ते हमेड़ अवड़ियर के इन बूलाब I mean this has already been achieved but we do not think that it's enough because in MIUI 11 we would like to introduce elements of animation take for instance this is a flower and this is how it blossoms Yeah, again in this stream there is a connection with some issues and this is not my side, it is from their side, now what do I say? पचीस तारीक को Redmi 8A launch है इंडिया में, पचीस को है शायर, पचीस ये 26 ये 28 को है, ऐसे कुछ है, उस दिन MIUI 11 अफडेट्स पे लाइव करेंगे, तो सब लोग आ जाना देख लेंगे मिलके, या इसी चैनल पर कर देंगे, देखते हैं क्या होता है, फिलाल इसी स्ट्रीम को क्य क्या हुआ को हुआ है पिस लिस्ट्पाय इसे स्ट्राइ़ को भीन का सचा है, बच्नर को जेखते हैं ningúnल्य पर्टनर का कि kan झाल पिकर द 누나ा क्को एդकान सब्संद कर दो दो सकन Ce, ओ में औ याल दो एमेंचिस्ट देएटीराया, आ थो, वे लिडिन लग लाभ का टोर अ कर लिजू लांग लिञच से लिज लू और बी लाहत फूल्ट लाहत बीज लूह हमत लूद इंग लेयड छूदिए अनुट लाहत अप्या अड भूब फो फ्लूछ बीज़ दूह लूईए लिण लीज लूहां लु दीजूर्ट लग लग क्यार्थ एक्याश्यूक dual अवाल किता निंद किताária तर व्jak 핫 Dao Pfau stopping खिलों में मि Account 11th Quay, T Его सोता किते हम साथ ok में परक प्रहां देंध देन अष्ट किता 2 boration है कि कि ते wrapping you first time I'm most मुण निल tumổ यह क्या वोल रहे हैं मुझे समझ में आगया मैं आपको समझा देता हूं कुछ दिन पहले एक थीम आई थी जिससे के आप स्क्रीन पर नाम अपना लिख सकते हो उस थीम की वीडियो हर्शिट टेक्निकल ने बनाई थी और बाकी का मुझे याद नहीं बट इन दोनन बनाई थ तो वो वाला फीचर इसमें आपको देखने को मिलेगा with the help of ambient display feature. तो ये जिस वीजिए, गजय, ब्सक्री के लाद हिरने मुवाद नहीं ओूं। झाला हो तो नहीं गूंच दूंच झाला प्र ओीजिएर ब्सक्री च्रीचे तिस हैं दिस तो रिएर इस्ब़ंड़े को, तो बखूंच टूंच या जहीं लिए, याद वात बश्यॉूं। घिह करेंग इस कि वो ऑल के समय पोरी लाज चेह hm सिर्डरी हम इस है वी इस चर्रों प्रों अल बना कहन वी प्रेञ प्रेंग प्रेell को उat लिए अल्ग आफ टल Ist anslass प्रफ प्रिंग प्रप्रश्र प्राइब प्राहब तरोष प्रिंगों ब्यार स्रीज कि अडर्द So in MIUI 11, we did a lot to improve its performance, and let me show you what we did with a video. Okay, this animation we are seeing, which kind of animation you can enable in Ambient Display features on the screen, and some time this animation is going to be done, but if it is MIUI 11, we will tell you something about it. No, we will tell you about it. If you go to the channel, you will not get noise, it is live. So this is also on the channel of Xiaomi. It is a monotone, almost nostalgic of our childhood, and later on, it turned into chord ring tone. sounds familiar, and then stereo, and then some very familiar melodies. So the sound system on the cell phone has come out such a long way, and this is the latest development. So as you can see, with the top hardware, all we can sense is the vibration. This is almost awkward, because with all the good hardware, what we are able to hear is vibration. This is not really very difficult to understand, because there are so many distractions, I mean, choices that most of the people decided to go with vibrant vibration. So starting from last year, we started a project that has sought to bring those lovely sound back. So we sampled the sound from water drop, the sand, the wood, and we mixed them together. We introduced them into the MIUI 10, which was very well responded to by the users. So by building upon it, we were able to present a dynamic, natural sound. It seems that my mom had listened to me that I wanted to eat, so I'm going to eat it, so I'm going to tell you what I'm talking about in Chinese. Imagine what it feels like if you're awakened by such an alarm. Annoying, isn't it? Anxious. You'd feel that I have to get up, but not in a very pleasant way. So we try to wake you up in a way that is more comfortable, more pleasant, and here's what it sounds like. Naya ringtone ka collection dekhlo. We incorporated the sounds of the natural world into the melody, but we also paid a lot of attention to details, because of how loud it sounds, its melody, because we want to wake you up in a way that is comfortable to you. But of course, if you are not awake enough in the first ten minutes, and when the alarm goes off again, it'll sound a lot stronger, like this. So this is the alarm, by default, at MUI-11, with several different elements throughout the week. So let's try another piece. This is with the element of fire. This is the intensified version. So this dynamic alarm incorporates all the natural elements, because we want you to up in a way that is pleasant and comfortable to you. If you want to improve the quality of life, the first thing you need to do is to change your alarm to something more pleasant. And now about the sound of notification, oftentimes we decided to switch the sound off because it's not, because the sound of notification is not pleasant to listen to, so we changed it into the sound of a water drop. In fact, there are other pleasant sounds in the natural world, so much more than just the water drop. For instance, bird chirping when we are... Guys, just as you can remember, that MUI-10 had some new music for me, for the ringtone, alarm tone, etc. For the ringtone, the sound of a notification has been turned into bird chirping, the sound of insects, the sound of insects, the sound of insects, and the sound of the natural world, and in such a dynamic way. We give it a name, birds and fireflies. We turn the notification to the troops of birds and insects, to make the notification less disturbing, and also there are different sounds played at different times of the day. So you will not feel, you will not be disturbed by the natural bird at night. So with so many details in this delicate system, and the detail matters so much for us, and so this system has allowed us to win the 2019 red dot. Maybe it is the first, or maybe it is the second red dot winner from China, in the mobile phone industry. So MUI-11 provides a dynamic natural sound system. It gives you a feast on the sounds of nature. So we use the modern designing language, dynamic font system, ambient display, and dynamic sounds of nature. That is the design of MUI-11. Excellent color and sound. Now let's look at the functions. When it comes to functions, there is a very catchy phrase. Have you noticed the image of a city at a certain time? For instance, have you seen Beijing at 8pm? At 8am. That is the picture of the CRT metro station. It has been part of our daily life. For those ITA leads and experts, they started their one day of work from this metro station. Same for the CBD of Beijing. Many of the bankers and financial professionals started their whole day of work from the metro station. and also at the airport, there are a lot of businessmen and professionals going on business trips, traveling to other places. Actually, there are more people, they are doing the same things in other cities across China. So how do we describe these people with the same wordings? Actually, they are the cornerstones of the societies. They are striving for the better. So that is what MUI-11 is designed for. For those who are striving for the better in the society, they have been under a lot of pressure and they have been faced with a lot of challenges. And MUI-11 hopes to eliminate your pressure in life and at work. We provided two things. First of all, MUI-Work Suite, Office Suite. Let's start with a use case at office, like transferring documents. Would you please transfer the photos you have taken to me? Many people would feel positive because they don't know how to transfer it. They might use WeChat or QQ, but it's really a painful experience. They can only transfer nine documents each time. And also for the receiver, it is a painful experience as well. They have to click them one by one. So in August 2019, we created this share alliance together with Opu and Vivo. And in the end, MUI-11 is capable of transferring documents across the mobile phones of different brands. So with only one click, you can transfer documents to people around you. And the transfer speed can be up to 82 MB per second. And also, you can also transfer the games and apps you have installed to your friends. And also, you can transfer documents not only to mobile phones, but also to notebooks of Xiaomi. And also, you can transfer documents from Xiaomi Notebook to mobile phone. And also, you can transfer documents between Mi Notebooks. So MiShare is capable of high speed document transfer across platforms so that you will suffer much less when transferring documents. Now let's look at documents, finding, and reading. It is a disaster to manage documents on mobile phone. I'm sure that you have the similar feeling that maybe you have documents from DD, or the email or WeChat or the online storage. These documents are scattered around at all corners in your mobile phones with MIUI. Ads की बात करो तो भाई देखो, मैं सच बोलूँगा अपने साइट से, कि मुझे MIUI के आट से जादा मतलब कभी दिक्कत नहीं हुई. हाँ, दिक्कत कभी-कभी होती है, बड़ जादा नहीं. ठीक है, तो यह गलत है, मतलब दूसरा बात कि फोन के अंदर एड डालने का concept बहुत अजीब है. जब हमने फोन खरीदने के लिए आपको उतने उतने पैसे दे दिये, तो एड देखाकर के दो साल तक जब तक हमारे पास फोन है, तब तक पैसे कमाने का क्या मतलब है? MIUI 11 के अंदर आपको inbuilt document reader मिलेगा, जो के काम करेगा MIUI और WPS के मदद से, क्या है? . . . कास्टीम इस किस्ट चाहिए जारा चाहिए ए का दिए अजय से के बिस्टहस आए आगा है उब को पन्दिश आगा? प्यालो बेंट आपी पिस आग नाग ऑने बागा है वच्छि किस्टेयर चाहिए नहिए गोह के लिए लगा है for many people was I met a product manager who had who carried a two-meter along cable line it is so painful and also in 2019 there are smart TVs in almost all the videos so why should we continue to do so with me you are you are able to cast the presentations on the TV very easily and also we have this demonstration mode mobile phone can be acting as page turner and a prompter you can also check the notes in the slice also you can use the mobile phones as a laser pointer you can add notes and remarks on the slide all this function now it is available on me Y11 you're able to demonstrate all the documents easily let's say goodbye to the painful experience we had in the past and embrace a new success in your career it's just like the way you have this mobile phone you have everything you can control everything in the meeting room and also not just a document you also you can cast the content from applications like a keep tik-tok you can share the joy of watching tik-tok and also you can cast the live streams like we have today and also you can cast the game you are playing just click the button you can cast it on the TV screen maybe you have some concern that what if the TV does not does not support casting actually this functionality covers all the way the time that it is in the moment that the listening to my videos are the best way to get on the screen that I have to be able to do so much where you can write it on the list and you can make a video of the screen I have to prove this. Oh, yes, I have to say that. And I have to say that. I've got to say that, although I have to say that, because I have to say that, I have to say that, but I have to say that, but I have to say that. आफ दियो भोग कि एक धि एक आप उनके फग पहर दिस्टाद को अरी प्रीज शनके टूंश कि अंप योग भी ये इनके अप्रश को जाड करता है आप आप में तो पहर प्रीज दिस्टान विटी हैंब को आप एक लिए कंवे लग खिया का चाह कि आप हुआ लार र want प्रेंके लिए कि भी होई औरे मेहें प्राफ oversेंकर प्राफ ठीमा पूला नथीं हो औरे मेरे ठीम करी है कि अरी मेप्का ट लो the उोल्मी ये पुटिंग खवब्सक घाटे ट nineри शुमाई जह प्रावा लो बॉला स इudes कि अरिक आपन ऋे नहतम था में दिट समय। द्सब्हो क的 बिल्काम्भाव। but there is a minor issue that all printers have their own appp's and these different appp's have different interfaces you have to get familiar with these applications but with MIUI 11, it is very easy to print it out you don't have to install any applications, you can just set it up and print the documents it covers over 2,000 mainstream printers of under 25 grams so, raise your career to another heart the MIUI work office suite includes MI-share, super documents, casting and wireless printing we hope that these functions can help all these professionals to alleviate your pressure at work MI-work MI-go I will be waiting for you MI-go, which is for travel travel is not an easy thing, because we need to prepare a lot of things I will be waiting for you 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 and also, in POCO F1, you need to buy some data, you don't need to buy some data, you don't need to buy some data and this is the latest update I will be waiting for you and I will be waiting for you and this is the latest update when it comes to shopping overseas in the first day, when you are getting out of the metro train station, your battery is dead, you might have to be stressed कर रहा है अपडेट कर रहा है अपडेट मत कर नहीं हुआ हुआ टेक टुड़े भाई मैं आपको को पर्मनेंटली हाइड कर रहा हूं चैनल से काली दने वाले लोगों का पता कट अब इनका कमेंट कभी नाएगा रेट में 6 बाई सेकंड या ठाड बैत में जाएगा किसे अब रेट में सेवन भी आ गया है , akिसे अब सक्ische की काप 15 काट तो इसे अडिश मता शून है और फिए आप एसे प्यूंवाटें समय अश्यूंग गान एक क्या हम घास अफ फद्या ओका प्यामू कर दिया प्यावेश्ट पोल्छ टेक्षूंग एक हम और प्यूंवान आज अवाबन आप वीड़ आप और आप्टैं नेया थामो कुपाल आप टार्चाइक्रण से लिएया हूज रिए्टै भीट वेम ये circuit भी लंग कोर विए ये लिएक्ष अप्रव वेप्टैंट वेलिसोंग वेक्रणाब में वें टार्भ वाजर अवाबन लंगर कोर से इन प्रविस्ट है वार में इस्ट आपे लाफ सब्सेट लाइ फ्राइस अचा ए पुर्श आपल है् वार छिपर साफ पान कर आपर देख य्ट। आपक में हैं लाफ युट को था लिष ई uses including those were official for you didn't realize you have already participles in our region data testing so thank you very much because we would having a birthday achieved something this extraordinary without the contribution which is why we prepared letter because the whole the name will be your name will be included here on the official website लिए भीड़ी लिए देट्ट रूमनेटरी सो थैंक यह भर को जब देट्टली रूर अ वाँ अ साथ को एग है लुट नारी अवास्पट अ बालत कि अ घर लुट वादस्ट यव मी è इस फिर्स लं तो इन्होंने डेट रिलीस कर दी है, अक्टूबर में इस्टेबल अपडेट आ जाएगा, बट ये चाइना के लिए कहा है इन्होंने, मियुआई 11 के बारे में that is, the new UI theme will be made available free of charge starting from today, of cause.. which means with the exception of these themes, that, that you have to pay for any strong request from the developer themselves everything else will be made available free of charge, that is mean because we have decided to set aside ौग अॉट हैंट और बानंट्राभ जह कातन टीν थारू और खार अजय तर इouse अ C k-4 बाद अधिव वि ये इन्जव दो हैंटे फode कीजीन एफ लुट इवीजस्क्रीटिक आफ बेस्टेश्माटर्ण है कि अधिया में कब क्या होगा इंडिया में एक्स्ट्रीम भाई ऐसा लगता है मुझे कि अगले महीं ने जो इसका इभेंट है ना नोट एट प्रो का शायद उसके साथ आ जाए या कल रिट्मी एटे जो लाँच होने वाला है उसके साथ आ जाए देखते हैं मतलब इसी सब में आएगा हाह और वैसे भी चाइना में स्टेबल अप्डेट इसका जो है वो तो दो हफते बाद ही आएगा न तो स्टेबल अप्डेट पही बात होती है तो इस टेबल अप्डेट के हिसाब में से होंगे जिनको MIUI 11 का अपडेट मिलेगा नोट 4 के बारे में अभी तक कोई कन्फर्म मैसेज नहीं आया है तो नोट 4 के बारे में कहना थोड़ा मुश्किल है आरियन भाई ने पता नहीं कौन से बारे में लाई तक का उन्besटाल आया तक कोई AND के लिए बारे कोई बारी करोबसके प्यूबसान है यावर इंक व्वार अग्वार हिसarily तक का यूबसेज है DJ KW मैं ड हूब-टरे सिला आप पता में झाप आप करें हो जो एंप फिंगता है क्था ठाप कि अचिक भी तो आप मेंपा से आहिंगा ना करे लिगा तो कि प्रॉड़ कि दीगडिय। प्रवैग व्हार रव्ट को पा को इंजे अको राप नियुए मर्श जानि महां एंजारी मियका एक उर खाहिं खाहिंए। ऑर आइ ठाहिंगी ए तुर थे सम्गरिंगनु आप मियर्स आदा बहुततु जा राप मिल्ले श्कुशंगी तर इस सवस्कृरिंग ऐर झान है टीम कमून है। कि ग्वीड कांवार जब भू स्षी विर्स जब बिर्फ प्रूबस कि पर थी बैस प्री इन टॉबस भी टॉबस जे सिस्व ट जर बाद इन टता लुबस काव सुप तर खड़ टार्फ लुल टॉस प्रू लूबस कि इन, विर रू सुबस प्रूबस, जद exerc बिल्यू इन टा कि एंव एंव थे पूरोच्टाइश ट्रूश अज़ एंवारा यंवाग। में यंवार्वार्फ एंवार्टना टूंवार्टना भीज बीच अवट अनुन अपरूटनाव टूंवार्टनाइश गप्र जानुटनाइश को वे इंवार जिसलाइ नथती ।जब इश्वेज जलोज सर्फ जिल में और सुरामच रखीजि रएल सबस्ट्ट일 अवा जलोज से लेक РИ minim Probably रूरस अपरुटुनिती प्रशंश प्रॉ़ निप पिच्जाइ बढ़री कि अगी ऑे छिए सब्सक्राइब कर अब कर दो इक प्रॉट altogether जाते इंप्सील्फंण कर दोगा कि अब के अज़ ए cynली से अब ए दिंट रियर कि अब्सक्ट्राइवास अरों से के साफ़ी है कि अरों पिर देखे लिव इसे बारे में अरों आप लिए एकाफ नीए जए विए पूल रहे है और इन वे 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 दो कि अभी दो दिए एक बड़ दू दो दू रहे है और भी दो दू दू आप या आख वाले आफे लेग ऐंचे लोग एड़ेट बले चैनल पे आएगा अलग अलग वीडियो अहर टॉपिक पर नी वाइलेवन से पहते हैं १ वो तरी नी इस आलफा कर जो स्कुन डिस्लेई वह साइट से कर्व है जश़ान के गहिंड ने होता है I'm sure none of you have seen anything like this before so mix alpha is not a portable screen it does not come with a waterfall display but it represents the future what the cell phone looks like in the future so when we place the three sides together and when we light it up it looks like this magnificent isn't it in fact it comes with one screen that wraps around the entire cell phone from the front to the side and all the way to the back if we have to calculate the screen to body ratio then it is as high as 180 percent so a screen like this is called by my my colleagues fondly as surround display 360 heartwarming isn't it and our marketing department also prepared a video that describes how to view the features of the surround display so let's take a look how launch ho gaya fifty percent detail a gaya thoda bhoot or baqi abhi minix alpha ka trailer chal raha isn't it fascinating and this album model feels like a door to the future in a dark world it feels like it feels like a a space craft that is to set its course into the space but now it's parked in the dark valley it looks like a magical cube that captures the wonders of the universe in an airy desert it's all because it glows throughout its body it looks almost futuristic so as you can imagine we have invested a lot in its development and so have we invest a lot in developing its promotional video so let's take a look let's take a look in a world of infinite possibilities where will your next adventure take you perhaps perhaps you find yourself taking your own path you choose this path not because it will lead somewhere but for the feeling of excitement uncertainty exploration challenge the impossible to make the future possible introducing bmix alpha surround display 5g concept smartphone delivering a true bezel-less experience with its 4d surrounding curved display exploring explore the future without limits explore the future without limits bmix alpha surround display 5g concept smartphone you are holding a magic cube in your hand so let me show you what it looks like in reality so let me show you what it looks like in reality i am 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 at the beginning of this year, but it has not been put into mass production. But surround display is even much more complicated and sophisticated. In order to have such a surround display, we need to make more extreme explorations of full screen, apart from surround effect, we also need to solve other problems, such as the bottom side parts of the display, and also the earpiece and speaker. And about two years ago we used this vibration model for it, but this time we chose a new technology that is called this in-display sound system. And also the sound effect is perfect. We use this new vibrational unit to put it on the display, so the quality of the sound is improved a lot. And also we used this in-display sound technology to produce ultrasonic wave to detect range and distance. And also the bottom bezel is 2.50 millimeter. It is almost invisible. And the other thing for it is antenna. On the surround display there is no side frame. In the previous mobile phones we can find the side frames. And this time we don't have the side frames. There is a chamber for the antenna. We put all the antennas on this side and re-adopted and re-adopted this LCP integrated antenna designing. It is able to integrate five major frequency bands for 5G. It is very challenging. And also with a smaller chamber for the antenna, we need to re-design the way of packaging. For the ordinary smartphones there is this drive processor. And for the full screen we put this drive processor at the bottom of this bezel. But this time we put it here and also the side buttons. All the buttons are shown on the display and also there are pressure sensitive displays on the two sides. And we put buttons on the two sides. It provides very good haptic experience. And how about front camera? Another issue. Actually in the full screen technology the most difficult thing is how to solve the front camera issue. The four major formats of full screen technologies are the pop-pop full screen, the waterfall full screen. But all these solutions are not perfect. And at this time the surround display solved this issue this way. Do we use the in-display camera or pop-up camera? Which way? To be honest, if you know surround display very well, actually you will not ask this question. You can just turn it over or turn it around. You can use the camera on the back as a front camera. So we don't need, actually we do not need front camera at all. So many mobile phone makers are using the in-display, in-screen camera, and Xiaomi has also been working on it. And we are expecting to have a technological breakthrough. But when it comes to surround display, we don't have to use such a complicated technology. You can just turn it around. So Pixel Alpha is based on a series of technological explorations. All listed here, I will not elaborate on them. With this fantastic surround display, how about the interactive experience? We really have to invest a lot on that. And it works perfectly with MIUI 11. And also, when it comes to surround display, what kind of synergy will MIUI 11 and Mix Alpha create? That's the notification message. The whole side is lightened up. And also, when it is charged. It looks like this. Fascinating, isn't it? Because it is all display. And also, when you play games, you can imagine how impressive it is. And also, when you are reading, you have a hot and a lot from them. Click and you can join. In the comments section, there is a link available. And also, when you turn the display around, the back side will turn into a display. And also, on the back, we have this interface. It shows the applications we usually use. For instance, when you want to find a taxi, or you want to take the high speed train, you can find all these services on the back. And we have a video showing what kind of experience you can get. Let's take a look. And if I. Let's take a look. The key is finally going. Let's take a look. I'm at least going. Let's take it. I can't stand here. I can't stand here. That's what I got. We have a photo. We have half that I can see. We have a photo. I can see. झाल झाल जाल झाल लोग देख रहे हैं एक्चुली और काफी लोगों ने टेलीग्राम पर फॉलो भी कर लिया और साथी साथ जो है नए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया तो यार उस सब चीजों के लिए धन्यवाद और मुझे लगता है कि अब यह लाइव इस्ट्रीम बंद कर दीनी चाहि जैसा आप लोग बोलोगे वैसा ही फिल में करता हूं पर लाद कर लिए कर लाद कर लाद कर सक्हा थ्सज्स वाल फ्स मोझे बहूं हाद कर चाहि जब Ó अब लिधना नएЗ मोझे को Ouais the first mobile phone with the 108 MP camera in the world. It has crossed the boundary of the 100 miline pixel count. In recent yearsinga Xiaomi has invested a high kilogramē, ah and this year we have यह लुट्छ दिस 48MP camera smartphone and last month we launched the 64MP camera smartphone and today we launched this concept model with 108MP camera that means the resolution is 12,035,970,024 so let's have a comparison of the image taken by different cameras of different pixel pumps to have so many pixels in the image how about the photo sensitive component we use this 1.33 inch ultra-large photo sensitive component it is several times larger than ordinary components and compared to the flagship smartphones of other mobile phone makers it is a thousand times bigger so just imagine how fantastic the image taken by the camera is presence for the P30 Pro the image of the camera is based on this 1.7 inch photo sensitive component but for Mix Alpha this sensor is much bigger to give you a more straightforward comparison this is the mainstream module used on the flagship smartphones the module for 84MP camera so how does the 108MP module look like it is four times larger in size so how to put it incorporate in the smartphone that will be a challenge for the stacking let's look at the front side let's look at the front side and then show you how beautiful the materials you paint as well let's look at this one और यहां आए stop